नमस्कार विद्यार्थियों, मैं बी एस राजावत आप सभी मित्रों का Mission Gyan के CET ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो देखिएगा, लोक वित्त के प्रश्न अपन पूछ रहे हैं। पहला प्रश्न है, आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर का बढ़ना किस प्रकार की कर प्रणाली का लक्षण है? कि कौन सी कर प्रणाली है जिसमें आय बढ़ने के साथ साथ टैक्स रेट बढ़ती है? तो बेटा वो प्रगतिशील कर प्रणाली है, इसमें आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर है वो बढ़ती जाती है। प्रगतिशील कर प्रणाली। देखिएगा, ये ले लिया आय, ये कर की दर, और ये ले ली कर राशि। कर राशि आय है जैसे दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार। यहां अपने कर की दर ले ली, कर की दर है मान लो पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट। और जैसे जैसे आय बढ़ने के साथ कर की दर बढ़ती है तो इस प्रकार की कर प्रणाली को प्रगतिशील प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम कहा जाता है। यानी जिसकी इनकम दस हज़ार है उसे पाँच परसेंट टैक्स है तो कितना ले लो, पाँच सौ रुपये ले लो। जिसकी इनकम पंद्रह हज़ार है उस पर दस परसेंट टैक्स है तो उससे पंद्रह सौ रुपये ले लो। जिसकी इनकम बीस हज़ार है उस पर टैक्स पंद्रह परसेंट है मान लो, काल्पनिक उदाहरण है ये, तो उससे टैक्स तीन हज़ार रुपये ले लो। जिस पे जिसकी इनकम पच्चीस हज़ार है उस पर टैक्स बीस परसेंट है, उससे कितना, पाँच हज़ार रुपये ले लो। तो देखो जैसे जैसे बेटा इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे कर की दर बढ़ रही है, इसको प्रगतिशील कर प्रणाली कहा जाता है। और प्रगतिशील कर प्रणाली में जो चित्र बनता है वो इस तरीके का बनता है, टैक्स रेट इस तरीके की होती है। जैसे जैसे आय बढ़ेगी टैक्स की रेट क्या करेगी, बढ़ेगी। दूसरा प्रश्न है, उत्पादन की मात्रा को बढ़ाने के लिए सरकार को किस प्रकार की कर प्रणाली अपनाती है? उत्पादन की मात्रा को बढ़ाने के लिए सरकार है वो बेटा जी प्रतिगामी कर प्रणाली को अपनाती है। प्रतिगामी कर प्रणाली क्या होती है? जैसे जैसे आय बढ़े, जैसे जैसे आय बढ़े कर की दर है वो क्या होती है, कम। जैसे जैसे आय बढ़ती है कर की दर कम होती जाती है, इसको प्रतिगामी कर प्रणाली कहा जाता है। और प्रतिगामी कर प्रणाली है वो जनरली अप्रत्यक्ष करों में इस प्रकार की कर प्रणाली को अपनाया जाता है। और इस प्रकार की कर प्रणाली का उद्देश्य होता है उत्पादन को बढ़ाना। उत्पादन बढ़ाने के लिए इस इस प्रकार की कर प्रणाली को अपनाया जाता है। इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसा देखा जाता है बेटा सरकार क्या करती है अप्रत्यक्ष करों में, कुछ अप्रत्यक्ष करों में उत्पादकता को बढ़ाने के लिए उत्पादकों को जैसे जैसे वो अधिक टैक्स देते हैं सरकार के द्वारा उसमें कुछ रिबेट दी जाती है, छूट दी जाती है। इसलिए ध्यान रखना, जैसे जैसे आय बढ़ती है कर की दर है उनकी क्या होती जाती, कम होती जाती है। तो इस प्रकार की कर प्रणाली को प्रतिगामी कर प्रणाली है वो कहा जाता है। फिर है भारत में आयकर की प्रणाली है। तो भारत में आयकर प्रत्यक्ष और प्रगतिशील है। भारत का जो आयकर है वो प्रत्यक्ष और प्रगतिशील नेचर का है। प्रत्यक्ष का मतलब कि जिस पे लगाया जाता है उसी को इसका भार वहन करना पड़ता है। प्रगतिशील का मतलब जैसे जैसे आय बढ़ती है कर की दर है वो बढ़ती जाती है। आपको पता है कि भारत में पंद्रह लाख रुपए तक की वार्षिक आय पर आप देखें तो जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है वो कर की दरें बढ़ती जाती है, इसलिए कौन सी हो गई, ये प्रगतिशील हो गई। देखा आपने, भारत में अगर आप देखें तो भारत में ढाई लाख रुपए तक की वार्षिक इनकम है उस पर कर की दर है वो जीरो परसेंट है। ढाई लाख से लेकर के पाँच लाख तक है, इसमें पाँच परसेंट है। पाँच लाख से लेकर के साढ़े सात लाख रुपए तक की इनकम है उस पर दस परसेंट टैक्स है। साढ़े सात लाख से लेकर के दस लाख तक है उस पर पंद्रह परसेंट है। दस लाख से लेकर के साढ़े बारह लाख तक है उस पर बीस परसेंट है। और साढ़े बारह लाख से लेकर के पंद्रह लाख तक है उस पर तीस परसेंट है, सॉरी उस पर पच्चीस परसेंट है, और इससे ज़्यादा कितनी भी हो उस पर तीस परसेंट है। तो देखो भारत में क्या हो रहा है, जैसे जैसे आय बढ़ रही है इधर कर की दर क्या कर रही है, बढ़ रही है, और आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर बढ़ती है, उसको प्रगतिशील कर प्रणाली कहा जाता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। नेक्स्ट है, निम्न में से अप्रत्यक्ष करों का उदाहरण है कि इनमें से कौन सा कर है वो अप्रत्यक्ष कर है। तो बेटा निगम कर हैं, ये प्रत्यक्ष कर होता है, पंजीकृत कंपनियों के आय पे लगता है। आय कर है, ये भी व्यक्ति के इनकम पे लगता है, प्रत्यक्ष कर है। सेवा कर है वो अप्रत्यक्ष कर है बेटा, सर्विस पे लगने वाला है, अप्रत्यक्ष कर है। वे कर है, ये भी कौन सा, ये प्रत्यक्ष कर है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि कौन सा अप्रत्यक्ष करों का उदाहरण है, तो सेवा कर है ये अप्रत्यक्ष करों का उदाहरण है। और भारत में सेवा कर जो लागू किया गया था वो उन्नीस सौ चौरानवे पिचानवे में लागू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पाँच आप देखिए, निम्न में से कौन सा कर राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है? कि इनमें से कौन सा कर है वो स्टेट गवर्नमेंट है वो लगाती है। निगम कर, तो निगम कर तो केंद्र सरकार लगाती है, केंद्र सरकार लगाती है। आयकर ये भी केंद्र सरकार लगाती है। सीमा कर ये भी आपकी केंद्र सरकार लगाती है। बिक्री कर जो सेल टैक्स है वो राज्य सरकारों के द्वारा लगाया जाता है, राज्य सरकार, राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता था। तो उत्तर कौन सा हो गया? वो आ गया बिक्री कर। और आपको पता है इसी बकरी बिक्री कर के स्थान पे क्या लाया गया था? वेट। प्रश्न संख्या छह, कर की दर तथा उससे प्राप्त कर राजस्व के बीच संबंध किस वक्र के द्वारा दिखाया जाता है? बेटा कर की दर और उससे प्राप्त होने वाला कर राजस्व है, इनके बीच जो संबंध है वो दिखाए जाते हैं लॉफर वक्र के द्वारा। किसके द्वारा? कर की दर क्या है और उससे प्राप्त होने वाला कर रेवेन्यू क्या है, इन दोनों के बीच में जो संबंध दिखाता है वो कौन सा वक्र है? तो वो लाफर वक्र है। इसका सही उत्तर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट, राज चलैया समिति का संबंध किससे है? तो राज चलैया समिति का संबंध है वो प्रत्यक्ष करों में सुधार से है। ध्यान रखना, राज चलैया समिति का संबंध कई बार तो यही दे देता है कि राज चलैया समिति का राज चलैया समिति का संबंध किससे है? तो कर सुधारों से, और करों में भी खास करके डायरेक्ट टैक्स से इसका संबंध रहा है। तो प्रश्न हमारे से पूछ रहा है कि साहब जो राज चलैया समिति है इसका संबंध किससे है? तो राज चलैया समिति का संबंध है वो प्रत्यक्ष करों में सुधार से है। उत्तर कौन सा होगा? ए। फिर है प्रश्न पूछा है कि राज चलैया समिति राज चलैया समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो राज चलैया समिति का संबंध बेटा उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। चलैया समिति का संबंध ये उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था आर्थिक सुधारों के दौरान। आर्थिक सुधारों के दौरान आपको पता है कि 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से भारत में आर्थिक सुधार है वो प्रारंभ किए गए थे और इन्हीं आर्थिक सुधारों के दौरान उन्नीस सौ इक्यानवे में चलैया समिति का गठन किया गया। और चलैया समिति का संबंध किससे है? चलैया समिति का संबंध है कर सुधारों से, कर सुधार, और करों में भी कौन सा? प्रत्यक्ष करों के सुधार से ये समिति रही है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या नौ, भारत में आयकर सर्वप्रथम किस वर्ष लागू किया गया? भारत में आयकर सबसे पहले लागू किया था बेटा 1860 में। ध्यान रखना, भारत में आयकर की बात करें, आयकर इनकम टैक्स, तो भारत में आयकर सबसे पहले लागू किया गया था 1860 में। फिर बात आती है इसको हटाया, 1873 में इसको हटा दिया गया था और पुनः लागू यानी फिर से कब लागू किया तो 1886 में इसको फिर से लागू कर दिया गया। अब हमारे से तो प्रश्न केवल पूछा है कि भारत में आयकर किस वर्ष लागू किया गया था, तो उत्तर होगा 1860 में। 1860 में भारत में आयकर है वो लागू किया गया था। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 10, सेनवट सेनवेट किस वर्ष लागू किया गया था? CENVAT central value added tax, और सेनवेट है ये बेटा 2000-2001 में लागू किया था, 2000-2001 में लागू किया था। ध्यान रखना बेटा, मोडवेट और सेनवेट दोनों उत्पादन शुल्क के प्रकार रहे हैं, उत्पादन शुल्क या उत्पादन कर, इसी के प्रकार रहे हैं। एक तो रहा है MODVAT, modified value added tax, और इसी का एक नाम है वो है CENVAT, CENVAT central value added tax. बेटा मोडवेट है ये उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में लागू हुआ था और इसकी जगह सेनवेट है ये लाया गया 2000-2001 में। मोडवेट की जगह क्या लाया गया? सेनवेट लाया गया। कब लाया गया? 2000-2001 में लाया गया। MODVAT modified value added tax रहा है और सेनवेट है ये सेंट्रल वैल्यू एडेड टैक्स रहा है। किस प्रकार के कर रहे हैं ये दोनों ही? ये दोनों के दोनों आपके उत्पादन कर रहे हैं। प्रश्न संख्या 11, भारत में हजार रुपए के नोट का चल, हजार रुपए के, भारत में हजार रुपए के नोट को, भारत में हजार रुपए के नोट को चलन से बाहर कब से किया गया है? यानी पहले भारत में हजार रुपए का नोट चलता था और अभी इंडियन इकोनॉमी में आप देखें तो हजार रुपए का नोट है वो चलन में नहीं है। तो हमारे से प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत में एक हज़ार रुपये का नोट है, इसको चलन से बाहर कब कर दिया किया गया? तो बेटा आपको पता है 8 नवंबर 2016 को, 8 नवंबर 2016 को नरेंद्र मोदी ने भारत में मुद्रा का विमुद्रीकरण किया और इस विमुद्रीकरण में बेटा एक तो 500 का जो पुराना नोट था 500 रुपये का, उसको चलन से बाहर किया था और एक हज़ार रुपये का जो नोट है वो चलन में था, उसको क्या किया था, बाहर किया था। अब 500 के नोट की जगह तो 500 का नया नोट आ गया, पर हज़ार रुपये का नोट है वो भारतीय अर्थव्यवस्था में अभी भी चलन में नहीं है। तो ध्यान रखना, हमसे पूछा है कि हज़ार रुपये का नोट है इसको चलन से बाहर कब किया गया था, तो हज़ार रुपये के नोट को चलन से बाहर किया गया था 8 नवंबर 2016 को। नेक्स्ट प्रश्न है, कि भारत में सेवा कर की शुरुआत कब की गई थी? सेवा कर बेटा वो इनडायरेक्ट टैक्स है और सर्विस टैक्स है ये लागू किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे पिचानवे में। तो पहले बात तो ध्यान रखना सेवा कर के बारे में। सेवा कर बेटा, सेवा कर पहले बात तो किस प्रकार का कर है? इनडायरेक्ट टैक्स है। नंबर दो, सेवा कर कौन सी सरकारें लगाती हैं? केंद्र सरकारों के द्वारा सेवा कर है वो लगाया जाता है। और तीसरी बात, सेवा कर लगा कब था? तो ये लगाया गया था भारत में उन्नीस सौ चौरानवे पिचानवे में। और चौथी बात, अब सेवा कर है वो किसके दायरे में आ गया? अब सेवा कर है वो जीएसटी के दायरे में आ गया है। गुड्स एंड सर्विस टैक्स के दायरे में जीएसटी को, GS goods and service tax के दायरे में सर्विस टैक्स को ले लिया गया है। प्रश्न संख्या आप देखें तेरह, राजस्थान राज्य में वेट को कब से लागू किया गया? तो राजस्थान में वेट को जो लागू किया था एक अप्रैल 2006 को। बेटा ध्यान रखना, वेट की अपन बात ध्यान रखें, वेट वी ए टी वेट। पहले बात तो वेट कर है ये कौन सी कर की जगह आया? बिक्री कर की जगह, बिक्री कर की जगह आया है, सेल टैक्स की जगह वेट आया। नंबर टू, वेट कौन सी सरकारें लगाती है? राज्य सरकारों को वेट लगाने का अधिकार है वो दिया गया। तीसरी बात ध्यान रखना, वेट का प्रस्ताव है ये हमारी संसद में पारित हो गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में कि जो राज्य अपने यहाँ वेट लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। बेटा जी ध्यान रखना, प्रस्ताव उन्नीस सौ निन्यानवे में पारित हुआ। फिर अपन बात करें तो ध्यान रखें बेटा, उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रस्ताव पारित हो गया कि जो राज्य अपने यहाँ वेट लगाना चाहिए वो लगाओ। प्रथम राज्य कौन सा था? प्रथम राज्य हरियाणा, और हरियाणा में ये एक अप्रैल 2003 से लागू कर दिया गया था। अधिकांश राज्य, 24 राज्यों में ये 1 अप्रैल 2005 से लागू हुआ था। हमारे राजस्थान राज्य की बात करें तो राजस्थान में ये 1 अप्रैल 2006 से लागू हुआ है। और सबसे अंत में आप देखें तो सबसे अंत में यह है उत्तर प्रदेश राज्य में 1 जनवरी 2008 से लागू किया गया था। तो राजस्थान का पूछा है तो राजस्थान क्या आएगा? 1 अप्रैल 2006। नेक्स्ट बेटा अगला प्रश्न है कि वेट को किस कर के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया था, यानी वेट किस कर के स्थान पर है वेट लाया गया? तो वेट लाया गया वो लाया गया बेटा बिक्री कर के स्थान पे। ध्यान रखना, पहले बिक्री कर था, बिक्री कर की जगह क्या कर दिया? वेट। कौन सी सरकारें? राज्य सरकारें। और अब वेट को किसके दायरे में, कुछ मदों को छोड़ करके वेट है इसको भी किसमें ले लिया आप? जीएसटी के दायरे में ले लिया। हालांकि कुछ मदें ऐसी आज भी, जैसे शराब है, विद्युत है, भूमि के क्रय विक्रय पर लगने वाला पंजीयन शुल्क है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, इनको बेटा आज भी आप देखें तो जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया, इन पे आज भी देखें तो वेट लगता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, जीएसटी से संबंधित संविधान संशोधन कौन सा है? बेटा संविधान संशोधन पूछ रहा है तो संसान संविधान संशोधन है एक सौ एकवां, ध्यान रखना यहां जीएसटी, जीएसटी बेटा संविधान संशोधन विधेयक अगर पूछे कि विधेयक कौन से नंबर का था, तो संविधान संशोधन विधेयक है ये तो एक सौ बाईसवां था। और संविधान पूछे संशोधन तो संविधान संशोधन कौन से क्रम का रहा, एक सौ एकवां रहा है। दोनों चीजों में आपको ध्यान रखना है। संविधान संशोधन विधेयक पूछे तो संविधान संशोधन विधेयक हैं ये तो बेटा जी ध्यान रखना एक सौ बाईसवें नंबर का था। और संविधान संशोधन आपसे पूछे तो संविधान संशोधन एक सौ एकवें क्रम का रहा है, ये आपको ध्यान रखने की बात है। हम्म? और जीएसटी से संबंधित अनुच्छेद की अगर बात करें, अनुच्छेद 279 ए, ये जीएसटी से संबंधित अनुच्छेद रहा है। जीएसटी पर, जीएसटी विधेयक पर सबसे पहले हस्ताक्षर करने वाला राज्य है वो असम था। राजस्थान ने सत्रहवें नंबर पर हस्ताक्षर किया था और सबसे अंत में हस्ताक्षर करने वाला राज्य है वो आपका जम्मू कश्मीर रहा है। दोस्तों अगली बात, किस कर प्रणाली का स्लोगन एक देश एक कर तथा एक बाजार है? कि ये जो कर प्रणालियां हैं किस टैक्स का स्लोगन है वो एक देश एक कर और एक बाजार है? तो बेटा जीएसटी, जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर, जीएसटी, जीएसटी का स्लोगन जो रखा गया है वो रखा गया है एक देश एक कर और एक बाजार। ये बेटा जीएसटी का स्लोगन है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या सत्रह, पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन कब किया गया है? आपको पता है भारत में संघात्मक शासन व्यवस्था है और संघात्मक शासन व्यवस्था ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें संविधान के द्वारा केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का बंटवारा होता है। केंद्र की अलग सरकार होती है, राज्यों की अलग सरकार होती है, केंद्र के अलग काम होते हैं, राज्यों के अलग काम होते हैं। इसलिए केंद्र को अलग वित्त की जरूरत होती है, राज्यों को अलग वित्त की जरूरत होती है। इसलिए हमारे संविधान में केंद्र सरकार को भी वित्तीय स्रोत है वो प्रदान किए गए हैं और राज्य की सरकारों को भी वित्तीय स्रोत है वो प्रदान किए गए हैं। केंद्र को भी वित्तीय स्रोत प्रदान किए गए हैं, राज्य की सरकारें हैं उनको भी वित्तीय स्रोत है वो प्रदान किए गए हैं। बेटा जी ध्यान रखना। परंतु देखें आप तो राज्यों को अपेक्षाकृत कम वित्तीय स्रोत है वो प्रदान किए गए हैं। राज्यों को वित्त के लिए केंद्र पर निर्भर रहना पड़ता है, इसीलिए भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच करों का बंटवारा करने के लिए बेटा वित्त आयोग है इसका प्रावधान किया गया है। और वित्त आयोग है इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 में किया गया है। और भारत में आज तक 15 वित्त आयोग गठित हो चुके हैं। 15वां वित्त आयोग है इसका गठन ये 27 नवंबर 2017 को हुआ है। 27 नवंबर 2017 को इसका गठन हुआ है। इसका कालखंड है वो 2020 से 2025 तक रहेगा और इसका अध्यक्ष जो बनाया गया है वो एन के सिंह को बनाया गया है। एन के सिंह बेटा भारत में 15वें वित्त आयोग के क्या है अध्यक्ष। तो देखिएगा अपन ने वित्त आयोग की बात की, क्यों चाहिए वित्त आयोग, तो हमने कहा कि भारत में संघात्मक शासन है। संघात्मक शासन में हमने कहा कि केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का क्या होता है बंटवारा। केंद्र सरकार होगी और राज्य की सरकार होगी। बेटा ध्यान रखना, केंद्र को भी वित्त के स्रोत दिए हैं, राज्यों को भी वित्त के स्रोत दिए हैं, पर हम कह रहे हैं कि केंद्र की अपेक्षा वित्तीय मामलों में राज्य हैं वो कमज़ोर हैं, राज्यों को वित्त के लिए केंद्र पर निर्भर रहना पड़ता है। तो अब केंद्र और राज्यों के बीच में करों का बंटवारा करना है, कर बंटवारा, करों का बंटवारा करने के लिए हमारे संविधान में वित्त आयोग का प्रावधान है वो किया गया। वित्त आयोग, वित्त आयोग का उल्लेख है वो अनुच्छेद 280 में है। वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, 5 वर्ष के लिए करता है। कितने वित्त आयोग भारत में गठित हो चुके? तो पंद्रह, पंद्रहवां वित्त आयोग गठित हो चुका है। पंद्रहवां वित्त आयोग का गठन जो हुआ वो हुआ था 27 नवंबर 2017 को, और इसका जो सिफारिशें प्रभावी रहेगी 2020 से 2025 तक, 2020 से 2025 तक के लिए ये आपका पंद्रहवां वित्त आयोग है वो बनाया गया है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 18, पंद्रहवें वित्त आयोग का कालखंड है कि पंद्रह पंद्रहवां जो वित्त आयोग है वो कितने समय के लिए? तो पंद्रहवां वित्त आयोग है वो बेटा 2020 से 2025 तक के लिए आपका पंद्रहवां वित्त आयोग है वो बनाया गया है। यानी पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशें हैं वो दो हज़ार, दो हज़ार बीस से लेकर के 2025 तक के लिए रहेगी। फिर है अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसने दिया है? बेटा अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत है वो प्रोफेसर डाल्टन ने दिया है।
अधिकतम सामा लोक वित्त में अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसने दिया है? तो ध्यान रखें मेरे बच्चों, लोक वित्त में अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत है ये प्रोफेसर डाल्टन ने दिया है। प्रोफेसर डाल्टन क्या कह रहे हैं? प्रोफेसर डाल्टन ये कह रहे हैं कि सरकार है, सरकार है, ये सरकार राजस्व प्राप्त करने के लिए जनता पर क्या लगाती है? टैक्स लगाती है। सरकार राजस्व प्राप्त करने के लिए जनता पे क्या लगाती है? टैक्स लगाती है। और जब ये जनता पे टैक्स लगाती है तो जनता को टैक्स के रूप में अपनी मुद्रा का, अपनी आय का कुछ भाग है वो त्याग करना पड़ता है। अब इस टैक्स से सरकार को जो रेवेन्यू प्राप्त हुआ, आय प्राप्त हुई, आय, इसको वह क्या करेगी? खर्च करेगी, व्यय करेगी। और वे किस पे करेगी? लोक कल्याण पे करेगी, लोक कल्याण पब्लिक वेलफेयर पे करेगी, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे स्वास्थ्य हो, चाहे संचार हो, चाहे पेयजल हो, चाहे सिंचाई हो, इन पे खर्च करेगी। तो प्रोफेसर डाल्टन ये कह रहे हैं कि सरकार को अपने इस राजस्व को खर्च करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कम से कम जो कर देने वाले लोग हैं उनको मिलने वाली संतुष्टि का स्तर उनके त्याग के बराबर हो। कम से कम इतनी संतुष्टि तो मिलनी चाहिए कि जितना उन्होंने त्याग किया है, सरकार के द्वारा जो वेलफेयर किया जा रहा है, उससे मिलने वाली संतुष्टि उस त्याग के बराबर तो होनी ही चाहिए। ये बेटा जी कौन सा सिद्धांत है? ये अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत है। किसने दिया? प्रोफेसर डाल्टन ने दिया है। प्रश्न संख्या 20, प्रश्न संख्या 20 कह रहा है कि लोक वित्त का संबंध किससे है? तो लोक वित्त है सार्वजनिक आय, सार्वजनिक व्यय, सार्वजनिक ऋण, तीनों से इसका संबंध होता है। उत्तर क्या आएगा? उपरोक्त सभी। बेटा जब आपने लोकवित्त पढ़ा होगा तो मैंने डाल्टन की परिभाषा बताई होगी, और डाल्टन ने क्या कहा कि लोक वित्त सार्वजनिक आय, सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक ऋण, इन तीनों का वित्तीय प्रबंधन है। वित्तीय प्रबंधन है, यही क्या है? लोक वित्त। सरकार की आय, व्यय और ऋण का जो प्रबंधन है, वित्तीय प्रबंधन है, उसको कहा जाता है लोक वित्त। बेटा वो क्यों? पहली बात तो देखो, हमने कहा कि लोक वित्त की जरूरत की होती है, तो हमने कहा कि अभी जो राज्य का स्वरूप है वो लोक कल्याणकारी राज्य है। राज्य का स्वरूप है वो वेलफेयर स्टेट के रूप में है, लोक कल्याणकारी राज्य के रूप में राज्य का स्वरूप है। लोक कल्याणकारी राज्य है और लोक कल्याणकारी राज्य हैं तो राज्य को अपने नागरिकों के आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए कई प्रकार के काम करने होते हैं। आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए कई प्रकार के काम करने होते हैं, इसलिए राज्य को किसकी ज़रूरत होती है? आय की ज़रूरत होती है। और राज्य आय प्राप्त करने के लिए अपनी जनता पर विभिन्न प्रकार के क्या लगाता है? कर लगाता है। ठीक है साहब, इससे तो आय हो गई। अब ऐसा थोड़ी कि जनता के ऊपर जो आय लगाई गई उसको खजाना भरने के लिए कि हाँ ठीक है दबा के बैठ जाओ, उसको क्या करना पड़ेगा? वह करना पड़ेगा। वह किस पे करना पड़ेगा? लोक कल्याण पे, पब्लिक वेलफेयर पे, लोक कल्याण पे इसको क्या करना होता है? लोक कल्याण पे इसको खर्च करना होता है। अब लोक कल्याण पे आपने इसको खर्चा किया तो बेटा कई बार क्या होता है कि सरकार का आय कम है और सरकार का होने वाला खर्च है वो क्या है? ज़्यादा है। अब खर्चा ज़्यादा होता है तो सरकार इसका प्रबंधन है वो ऋण लेकर के करती है, ऋण लेना पड़ता है। और इन तीनों का जो अध्ययन है वही क्या बेटा वो लोक वित्त है कि सरकार आय कैसे जुटाती है, खर्चा कहाँ करती है, अगर आय की अपेक्षा व्यय ज़्यादा है तो इसका जो वित्तीय प्रबंधन है वो ऋण लेकर के किया जाता है। और ये सब हैं बेटा लोक वित्त के पार्ट होते हैं। अगला आप देखिएगा प्रश्न संख्या है 21। सरकार को लोक वित्त की आवश्यकता होती है, सरकार को लोक वित्त की जरूरत की होती है? आर्थिक विकास के लिए बिल्कुल सही बात है, सामाजिक विकास के लिए बिल्कुल सही बात है, अनुदान और सहायता के लिए बिल्कुल सरकार को विभिन्न प्रकार का ग्रांट देना पड़ता है, सब्सिडी देनी पड़ती है। और बेटा अनुदान और सहायता है इसके लिए भी सरकार को वित्त की जरूरत होती है। तो उत्तर कौन सा आएगा? डी। इन तीनों कार्यों के लिए सरकार को वित्त की जरूरत होती है, चाहे वो आर्थिक विकास के लिए हो, चाहे वो सामाजिक विकास के लिए हो, चाहे वो अनुदान और सहायता के लिए हो। उत्तर आएगा उपरोक्त सभी। इन सभी कार्यों के लिए सरकार को वित्त की जरूरत होती है। नेक्स्ट आप देखें, निम्न में से एक अच्छी कर प्रणाली के गुण हैं कि कौन सी कर प्रणाली है उसको अच्छा माना जाएगा। तो देखिए पहला कह रहे हैं कि कर प्रणाली प्रगतिशील होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है, प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम है वो अच्छा होता है। नंबर दो, लोचशीलता होनी चाहिए। लोचशीलता का मतलब ऐसी कर प्रणाली जिसमें आवश्यकता के अनुसार बदलाव किया जा सके, तो लोचशीलता होनी चाहिए, बिल्कुल सही होनी चाहिए। तीसरा आप कह रहे हैं कि कर हैं वो क्षमता को ध्यान में रख करके लगाए जाने चाहिए, ऐसा नहीं कि सब पे एक समान आपने कर लगा दिया, नहीं। ध्यान रखें अमीर वर्ग पे कर है आप ज़्यादा ले सकते हो, गरीबों पे कर की दर है वो कम होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, तो क्षमता के अनुसार कर लगाया जाना चाहिए। तो उत्तर क्या होगा? उत्तर होगा उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी। तो उत्तर कौन सा हो गया बेटा? डी उत्तर हो गया। प्रश्न संख्या तेईस, निम्न में से प्रत्यक्ष करों का गुण नहीं है, कि इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष करों का गुण नहीं है? तो पहला कह रहे हैं कि प्रत्यक्ष कर है वो नागरिक प्रबुद्धता उत्पन्न करते हैं, बिल्कुल सही बात है। प्रत्यक्ष कर नागरिक प्रबुद्धता उत्पन्न करते हैं, लोगों में समझ पैदा करते हैं, क्योंकि प्रत्यक्ष करों के रूप में उनको त्याग करना पड़ता है, इसलिए उन्हें समझ पैदा होती है कि हम सरकार हमारे को जो वेलफेयर कर रही है उसके बदले हमारे से टैक्स ले रही है, इसलिए सरकार की जो लोक कल्याणकारी योजनाएं हैं या सरकार के जो सार्वजनिक संपत्तियां हैं उसको हमारे को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, क्योंकि अगर इसको आ, इनका पुनर्निर्माण किया जाएगा तो उसका भार हमारे पर ही पड़ने वाला है। फिर है क्षमता के अनुसार लगाए जाते हैं, ये बात भी सही है, क्षमता के अनुसार लगाए जाते हैं क्योंकि प्रत्यक्ष कर हैं ये जनरली प्रगतिशील होते हैं, जिनमें अधिक आय वालों पे कर की दर अधिक होती है और कम आय वालों पे आय की जो दर है वो कम टैक्स की दर कम होती है। आर्थिक असमानता को कम करते हैं, बिल्कुल सही बात है, अभी तो बात कर रहे हैं अपन कि अमीरों पे ज़्यादा गरीबों पे कम, अमीरों पे ज़्यादा लगाया तो इसका मतलब अमीरों से ले रहे हैं, गरीबों के कल्याण पे खर्च कर रहे हैं, आर्थिक असमानता कम होगी। कर वसूली में खर्चा कम होता है, ये गलत बात है, ध्यान रखना। प्रत्यक्ष कर हैं, इसमें कर वसूली में अप्रत्यक्ष करों की अपेक्षा खर्चा वो अधिक आता है, क्योंकि प्रत्यक्ष करों में खातों के रखरखाव की ज़्यादा जरूरत होती है। तो बेटा जी ये इसका गुण नहीं है, ये इसका क्या है, दोष है, ये तो इसका दोष है। फिर आप देखें प्रगतिशीलता, प्रगतिशील, प्रगतिशील व आनुपातिक कर प्रणाली का मिश्रण होता है। प्रगतिशील और आनुपातिक कर प्रणाली का जो मिश्रण होता है इसको बेटा जी कहा जाता है अधोगामी कर प्रणाली, यानी ऐसी कर प्रणाली जिसमें एक बिंदु तक आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर बढ़े। ऐसी कर प्रणाली जिसमें एक बिंदु तक आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर है वो क्या करेगी, बढ़ेगी, और उसके बाद वो क्या हो जाती, स्थिर हो जाती है। इस प्रकार की जो कर प्रणाली है उसको अधोगामी कर प्रणाली कहा जाता है। तो देखिए ये जो बिंदु है यहां तक तो आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर क्या कर रही है, बढ़ रही है, तो प्रगतिशील लक्षण है। और इसके बाद आप देखें आय बढ़ने के साथ साथ कर की दर क्या हो गई, स्थिर हो गई, ये कौन सा हो गया, आनुपातिक हो गया। तो जिसमें प्रगतिशील और आनुपातिक, यहां तक प्रगतिशील है, इसके बाद आनुपातिक हो गई। तो जहां प्रगतिशील और आनुपातिक दोनों प्रकार की कर प्रणालियों का मिश्रण होता है उसको अधोगामी कर प्रणाली है वो कहा जाता है। तो यहाँ इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वो बेटा जी कौन सा होगा, बी होगा। नेक्स्ट है ऋण लेकर या अधिक मात्रा में नोटों का निर्गमन कर वित्त की व्यवस्था करना क्या कहलाता है? बेटा जी ये हीनार्थ प्रबंधन है, हीनार्थ। अगर किसी देश की सरकार अपने बजट घाटे को पूरा करने के लिए या तो बेटा वो ऋण ले रही है या अधिक मात्रा में नोट छपवा के उसका प्रबंधन कर रही है, इस प्रकार का जो प्रबंधन होता है उसको कहा जाता है हीनार्थ प्रबंधन। तो देखिए, देखो बजट घाटा हो गया, बजट में घाटा हो गया। और घाटा कब होगा? जब सरकार की आय है वो तो क्या है कम और खर्चा क्या हो गया ज़्यादा। एक उदाहरण ले रहा हूँ, मान लो सरकार की इनकम है वो पाँच सौ रुपये है और सरकार का खर्चा है वो छः सौ रुपये हो गया, तो यहाँ सौ रुपये का क्या हो गया, घाटा हो गया। अब इस घाटे को पूरा करने के लिए देश की सरकार है या तो बेटा सौ रुपये का ऋण लेगी तब ये घाटा पूरा होगा, या फिर अधिक मात्रा में क्या छपवाएगी, अधिक मात्रा में नोट छपवा के इसको पूरा करेगी। तो यदि किसी देश की सरकार ऋण लेकर के या अधिक मात्रा में नोटों का निर्गमन करके, बेटा जी अधिक मात्रा में नोटों का निर्गमन करके घाटे को पूरा करती है, तो इस प्रकार का जो प्रबंधन होता है उस प्रबंधन को बेटा वो कहा जाता है हीनार्थ प्रबंधन, उसी को कहा जाता है घाटे की वित्त व्यवस्था, घाटे की वित्त व्यवस्था। और आपको पता है हीनार्थ प्रबंधन, हीनार्थ प्रबंधन का दूसरा नाम है घाटे की वित्त व्यवस्था। और ध्यान रखना, इस प्रकार से यदि कोई राष्ट्र अपना वित्तीय प्रबंधन करता है तो बेटा वो मुद्रास्फीति का कारण बनता है। मुद्रा स्फीति का क्या बनता है, कारण बनता है। तो इस प्रकार के प्रबंधन को बहुत अच्छा प्रबंधन है वो नहीं कह सकते, इसीलिए इसको हीनार्थ प्रबंधन कहा जाता है। अरे अच्छा प्रबंधन तो कब हो? अच्छा प्रबंधन तो तब हो कि अगर मान लीजिए किसी देश के देश में घाटे का बजट है या बजट में घाटा है, तो उसका पूरा उसको पूरा करने के लिए सरकार है अपना रेवेन्यू बढ़ाए, अपनी उत्पादकता को बढ़ाए, अपनी कैपेसिटी को बढ़ाए और उस घाटे को पूरा करे, तो ये तो अच्छा प्रबंधन है। पर अगर आपने उस घाटे को पूरा करने के लिए कर्जा ले लिया है या अधिक मात्रा में नोट छपवाया है और कर्जा लेके या अधिक मात्रा में नोट छपवा करके आप उसका प्रबंधन करते हो, तो इसको बहुत अच्छा प्रबंधन नहीं किया कहा जा सकता। इसको इसीलिए नाम दिया हीनार्थ प्रबंधन, इसीलिए इसका नाम है वो है घाटे की वित्त व्यवस्था। तो देखिए बेटा लोगों, आ, ये जो टॉपिक है लोक वित्त, इसमें अपने पच्चीस प्रश्न हैं, इनके ऊपर डिस्कस की है कि लोक वित्त क्या होता है, लोक वित्त की ज़रूरत की होती है, करारोपण की विधियां आपको पता है चार प्रकार की करारोपण विधियां होती है, प्रगतिशील होती है, आनुपातिक होती है, प्रतिगामी होती है, अधोगामी होती है। फिर अच्छी कर प्रणाली का क्या अर्थ है, अच्छी कर प्रणाली के क्या गुण हैं, आ, क्या अच्छी कर प्रणाली में होना चाहिए, तो आपने कहा कि अच्छी कर प्रणाली है, इसमें पहले बात तो लोचशीलता होनी चाहिए, पारदर्शिता होनी चाहिए, मितव्ययता होनी चाहिए, क्षमता के अनुसार ये लगाए जाने वाले होने चाहिए, प्रगतिशीलता का इनमें गुण होना चाहिए। ये एक अच्छी कर प्रणाली के क्या होते हैं, गुण होते हैं। अब दोस्तों यहीं पर हमारे लोक वित्त से जुड़े हुए प्रश्न हैं, उसका सॉल्यूशन अपने कर लिया है। Thank you, बहुत बहुत आशीर्वाद, शुभकामनाएं।